नमस्कार, मैं हूँ कुणाल और आप देख रहे हैं वी विथ यू. आज लोकसभा में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने सरकार का बजट पेश किया। ये बजट अंतरिम बजट है, चूँकि मई 2024 में सरकार का कार्यकाल पूरा हो रहा है और नई सरकार का गठन होगा, लेकिन इस वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए जो समय सरकार, नई सरकार गठन होने से पहले का समय है, उसके लिए ये बजट है, इसलिए ये अंतरिम बजट के रूप में है। हालाँकि इसे आप 2024-25 का पूर्ण बजट भी समझ सकते हैं, क्योंकि ऐसा उम्मीद है कि अगली सरकार भी शायद एनडीए की ही बनेगी, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। खैर, तो आज सरकार द्वारा जो भी वित्त मंत्री ने जो बजट पेश किया, उसमें क्या कुछ खास है नौजवानों के लिए, किसानों के लिए, नौकरी पेशा वालों के लिए, आम जनता के लिए, तो उसके हाइलाइट्स को जानेंगे इस पूरे वीडियो में। तो अंत तक आप बने रहें, क्योंकि इस पूरे बजट में जो कुछ भी खास है, हाइलाइट्स हैं, मैं उसे बस सिंक्रोनाइज करके और बस कुछ ही समय में, लगभग 10 मिनट में पूरी हाईलाइट को, सरकार की योजनाओं को और जो भी सरकार की भविष्य की प्लानिंग है उसके बारे में आपके सामने रखूँगा। तो अंत तक आप वीडियो में बने रहें। तो सबसे पहले वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने मोदी सरकार के पिछले 10 वर्ष की उपलब्धियों उपलब्धियों का जिक्र किया, उसके बारे में बताया। वित्त मंत्री ने बताया कि सरकार का लक्ष्य है कि वह भारत विकसित राष्ट्र के रूप में उभरे और इस गति में जो हमारा प्रयास है, यानी सरकार का प्रयास है और सरकार की जो देश की इकोनॉमी है, अर्थव्यवस्था है, वो अच्छे तरीके से चल रही है। तो उन्होंने अपने पिछले 10 वर्ष के कार्यकाल के दौरान सरकार द्वारा जो भी किए गए हैं उसके कुछ बिंदुओं को उन्होंने बताया है। जैसे उसके बारे में मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, फिर हम आएंगे जो चीज़ें हम सबके लिए खास है। जैसे उन्होंने बताया कि 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन दिया गया है, 10 साल में 390 विश्वविद्यालय खोले गए हैं, एक करोड़ चार लाख युवाओं को स्किल इंडिया के अंतर्गत स्किल्ड किया गया है, 15 नए एम्स खोले गए हैं, 16 आईआईटी खोले गए हैं, तीन तलाक जैसे कानून लाए गए हैं, पीएम आवास में 70% महिलाओं को घर दिया गया है, 12 करोड़ किसानों को कर्ज भी दिया गया है और भी बहुत सारी चीज़ें उन्होंने हाईलाइट किया है जो उनकी पिछले दस वर्ष की उपलब्धियाँ हैं। अब जानते हैं इस बजट में क्या कुछ खास है, क्या महत्वपूर्ण है हम सबके लिए, आम जनता के लिए। सबसे पहला जो बिंदु हमें अच्छा लगा वो है रिन्यूएबल एनर्जी का। जो सरकार का योजना है, सरकार ने लक्ष्य रखा है कि आने वाले वित्तीय वर्ष में एक करोड़ घरों पर सोलर पैनल लगाए जाएँगे और इससे देश के मध्यम वर्गीय और गरीब परिवारों को 300 यूनिट बिजली फ्री मिलेगी। ये सरकार की एक बहुत अच्छी योजना है, इससे करोड़ों परिवार को लाभ मिलेगा। मंत्री ने बताया है कि डेयरी फार्मिंग पर विशेष किसानों को लोन और उसमें छूट दे करके उसे बढ़ावा देने का प्रयास किया जाएगा। छोटे और लघु उद्योग हैं, उस पर सरकार विशेष ध्यान देगी ताकि लोगों के रोज़गार में बढ़ोतरी हो और इसके जो प्रोडक्ट्स हैं उसे ग्लोबल स्तर तक पहुंचाया जा सके। इसके लिए सरकार आगे काम करेगी। सरकार ने कहा है कि मत्स्य पालन पर भी विशेष ध्यान दिया जाएगा, इसके लिए फंड्स और बजट अलॉट होंगे और इसे बेहतर बनाने के लिए काम किया जाएगा ताकि इसमें भी लोगों को रोज़गार मिल सके। बयालीस हज़ार रेलवे बोगियों को वंदे भारत के स्टैंडर्ड का उसके हिसाब से तैयार किया जाएगा। जैसा कि आप सबको पता होगा कि वंदे भारत ट्रेन अभी चालू की गई थी और उसमें जिस तरह से बोगी है, उसमें जो फैसिलिटी दिए गए हैं, उसी तरह से रेलवे के बयालीस हज़ार और बोगियों को तैयार किया जाएगा। तो ये एक अच्छी खबर है क्योंकि रेलवे में हर रोज़ एक नया परिवर्तन देखने को मिल रहा है और इसमें जब भी नया परिवर्तन आएगा और आधुनिक उसमें विकसित बोगियाँ हमें देखने को मिलेगी तो इससे भी हम सबको काफ़ी सुविधाएँ मिलेगी। अगला सरकार का पॉइंट था 2070 तक कार्बन उत्सर्जन को ज़ीरो किया जाएगा। इसके लिए रिन्यूएबल एनर्जी पर बेहतर जोर दिया जा रहा है। सरकार ने आने वाले वर्षों के लिए दो करोड़ नए घर बनाने का प्लान रखा है। पहले भी तीन करोड़ घर बनाकर पीएम आवास योजना के अंतर्गत लोगों को दिया गया है। आने वाले समय में दो करोड़ और घर बनाकर गरीबों को देने की योजना है। तो ये एक अच्छी खबर है। सरकार ने बताया है कि पिछले दस वर्षों में एयरपोर्ट की संख्या लगभग दुगुनी हो गई है। वर्ष 2014 के दौरान लगभग 70 से 75 एयरपोर्ट जहां हुआ करते थे, अभी 10 वर्षों के बाद मौजूदा समय में एयरपोर्ट की संख्या देश में 149 हो गई है। तो ये और डेवलपमेंट उस पर कंटिन्यू जारी रहेगा।
और भी एयरपोर्ट बनाए जाएँगे ताकि घरेलू उड़ान जो है वो लोगों को आसानी से उपलब्ध हो। इनोवेशन के क्षेत्र में काम कर रहे युवाओं को 50 साल तक इंटरेस्ट फ्री लोन दिया जाएगा। तो ये एक बहुत अच्छी खबर है, अच्छी पहल है सरकार की। 50 साल तक इंटरेस्ट फ्री इसमें लोन मिलेगा और इसमें एक लाख करोड़ फंड जो है सरकार अलॉट कर रही है। वंदे भारत में 400 बोगियाँ अपग्रेड होगी। तो वंदे भारत ट्रेन जो है अभी एक अच्छी फैसिलिटी और अच्छी ट्रेन मानी जा रही है, जो कि कई रूट्स पर अभी अवेलेबल है। तो सरकार और भी वंदे भारत ट्रेन चलाने की योजना रखी है। टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने राज्य सरकारों को कर्ज मुक्त ब्याज देने की भी घोषणा की है, तो ये भी एक अच्छी बात है। साथ ही जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल है, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल को प्रमोट किया जा रहा है और ईवी चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को सरकार ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा देगी, उसका फोकस उस पर रहेगा ताकि पेट्रोल और डीजल पर जो मौजूदा डिपेंडेंसी है सबकी वो थोड़ी कम हो सके। इसलिए इलेक्ट्रॉनिक जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल व्हीकल है उसको सरकार प्रमोट करेगी और चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर अलग-अलग बनाएगी। तो ये भी एक अच्छी बात है। जनसंख्या की चुनौतियों से निपटने के लिए एक कमेटी बनाया जाएगा, ऐसा भी सरकार ने कहा है। इसके अलावा जो सबसे महत्वपूर्ण है सरकारी नौकरी करने वालों के लिए, डायरेक्ट टैक्सेस देने वालों के लिए, वो ये है कि सरकार ने इस वर्ष के लिए किसी भी प्रकार का टैक्स स्लैब में कोई बदलाव नहीं किया है। तो ये एक बड़ी हाईलाइट है इस बजट की कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस में किसी भी प्रकार का कोई चेंजेस नहीं किया जाएगा। यानी पिछले वित्तीय वर्ष में जो गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट किया था टैक्स का, बिल्कुल उसी तरह से टैक्स स्लैब रहेगा। फिलहाल इसमें किसी प्रकार के बदलाव नहीं किया जाएगा। तो ये एक बड़ी खबर है। और एक बिंदु जो सरकार ने बताया है वो कि पहले टैक्स प्रोसेसिंग, टैक्स फाइलिंग में 93 डेज़ तक पैसा रिफंड होने में लग जाते थे, अब वो बहुत ही कम हो गया है, घट करके 10 दिन के आसपास हो गया है। तो इसमें सरकार निरंतर जो है वो काम कर रही है। तो यही थे कुछ खास हाइलाइट्स जो मुझे इसमें मुख्य बिंदु लगे हैं। हालांकि बजट लगभग दो घंटे से का था और मुझे तो जो बिंदु मुझे महत्वपूर्ण लगे, जो हम सबके काम का था, वो मैंने बताया। बाकी आप क्या सोचते हैं इस बजट के बारे में, कमेंट बॉक्स में बताएँ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।